नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, सबसे पहले भारत में 1968 में शिक्षा नीति में बदलाव किया गया था, जिसके बाद उन्नीस सौ छियासी और अभी रिसेंटली में 2020 में इतना बड़ा बदलाव हुआ जो सभी राज्यों ने इस पर हामी करी और कुछ राज्यों ने तो इस शिक्षा नीति को अप्लाई भी कर दिया। दोस्तों, भारतीय दोस्तों, केंद्रीय सरकार ने इस इस नई शिक्षा नीति को 2020 में पूरी तरह लागू करने को फैसला लिया है, लेकिन यह शिक्षा नीति 2020 में लागू होने वाली थी, लेकिन कोरोना के चलते वक्त यह शिक्षा नीति नहीं लागू हुई है। तो दोस्तों, आइए इसको समझते हैं कि ऐसी यह नई शिक्षा नीति कैसी बनाई गई है जो 10 प्लस टू यानी हाई स्कूल और इंटर को पूरी तरह समाप्त करती है और नया शिक्षा मॉडल तैयार करती है। दोस्तों, अब जो बच्चा पढ़ेगा वह एक नई शिक्षा नीति के अनुसार पढ़ेगा। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि यह five plus three plus three plus four का यह जो मैकेनिज्म सरकार ने बनाया है वह किस मॉडल पर कार्य करेगा। इसे N E P new education policy के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, यह बहुत ही सोच समझ के मॉडल बनाया गया है। यह हर एक सिटी में जाकर लोगों के बीच बातचीत करने के बाद यह मॉडल तैयार किया गया है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं। दोस्तों, जब आप पहली क्लास से बारहवीं क्लास तक जाते हो तो उसके अंडर आपकी राज्य सरकार आपका निगरानी करती है। जैसे आपने सुना होगा UP board, MP board, UK board, ऐसे बोर्ड स्टेट के बोर्ड बने होते हैं। लेकिन जैसे ही आप इंटर पास करने के बाद ग्रेजुएशन में एडमिशन लेते हो तो ग्रेजुएशन से आप केंद्र सरकार के अंडर में चले जाते हो। लेकिन आप इंटर तक तो स्टेट के अंदर रहते हो, स्टेट गवर्नमेंट के, और जैसे ही आप हाई ग्रेजुएशन में एडमिशन लेते हो तो आप केंद्रीय सरकार के अंडर में चले जाते हो। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो यूनिवर्सिटी है ये किसी राज्य के अंतर्गत नहीं आती, यह केवल और केवल केंद्र के अंदर आती है। तो दोस्तों, अब मैं आगे बढ़ता हूँ। दोस्तों, यहाँ थोड़ा समझने की कोशिश करना। दोस्तों, सरकार ने किया क्या है कि अब जो एडमिशन पहले होते थे तो छः वर्ष की उम्र में, सरकार का मानना है कि छः वर्ष की उम्र में बच्चा पहली क्लास में आया करता था, लेकिन अब जो नया मॉडल है वह पूरा चेंज हो गया है। इसमें सरकार ने कहा है कि बच्चा तीन साल की उम्र में बच्चा स्कूल में जाएगा, जिसके बाद उसका एडमिशन होगा, लेकिन छः वर्ष की उम्र तक कोई भी पेपर नहीं होगा, कोई भी सिलेबस नहीं मिलेगा। उसे सभी बच्चों के साथ में सर्कल होगा और वह खेलेगा कूदेगा, जो उसकी मर्जी होगी वह वह करेगा। उसके ऊपर एक टीचर होंगे जो उसकी देखभाल करेंगे, जैसे पेरेंट्स करते हैं। हालांकि दोस्तों, जैसे कि बच्चे मोहल्ले में गलियों में घुमा करते थे, ठीक इसी तरह वह स्कूल में जाकर एक दूसरे के साथ बच्चे में खेला करेंगे।
जैसे ही पहला पीरियड है, जैसे पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार, तो पहले पाँच साल वह एक ही कॉलेज में बिताएगा, सॉरी एक ही स्कूल में बिताएगा। तो वह पाँच साल भी तीन प्लस दो में डिवाइड किए हुए हैं। पहले तीन साल तो बच्चा खेलेगा केवल, और लास्ट दो साल वह कुछ पढ़ेगा, मास्टर जी उसे कुछ पढ़ाएँगे और वह कुछ किसी किताबों में उसमें जोड़ देंगे कि वह थोड़ा थोड़ा सीखना स्टार्ट कर दे। पहले पाँच साल उसके किसी एक स्कूल में कवर हो जाएँगे। उसके बाद जो सेकंड नंबर के तीस तीन साल आते हैं वह हो जाते हैं तीन चार पाँच, यानी कक्षा तीन, कक्षा चार, कक्षा पाँच। उसमें क्या होगा दोस्तों, उसमें उसे बच्चे को पेपर देने होंगे। सबसे पहला बच्चा, जो बच्चा सबसे पहले पेपर देगा वह तीसरी क्लास का पेपर देगा दोस्तों। तीसरी, चौथी, पांचवी, वह सेकंड नंबर के जो तीन सर्कल है उसमें आएँगे, जिसमें उसकी एक बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम सोल्व हुई है कि दोस्तों वह अपनी लोकल यानी रीजनल भाषा में पढ़ सकेगा। यानी दोस्तों अगर आप एक पंजाबी हो, मान लो दोस्तों आप एक पंजाबी फैमिली से बिलोंग करते हो, तो दोस्तों आप अपने बच्चे को एक पंजाबी भाषा में सिखा सकते हो पाँचवीं क्लास तक। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद हो जाता है पाँच प्लस तीन प्लस तीन, अब आ जाता है थर्ड नंबर का तीन। तो दोस्तों वह छठी, सातवीं, आठवीं से स्टार्ट हो जाता है, छठी, सातवीं, आठवीं। उसमें दोस्तों क्या होगा कि आपको एक नई कला के से जोड़ा जाएगा, जैसे आप कंप्यूटर सीखते सीख सकते हो, आप बुनाई बुनाई सीख सकते हो अगर आप लड़की हो। और दोस्तों अगर आपको एक बढ़ई का काम सीखना है, जैसे आप प्रैक्टिकल हो जाता है तो आपको एक बढ़ई का काम सीखना है तो आप वह भी सीखते हो, सीख सकते हो। हालाँकि यह आज तक छठी, सातवीं, आठवीं में कुछ नहीं सिखाया जाता था, लेकिन अब यह दोस्तों सरकार हर चीज़ को प्रैक्टिकली सिखाना चाहती है हर बच्चे को। तो दोस्तों यह एक नया मैकेनिज्म बनाया गया है। दोस्तों उसके बाद क्या होता है कि नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, इसमें आपने देखा होगा कि नौ, जिसमें नौवीं क्लास में एडमिशन लेता था बच्चा, तो वह नौवीं और दसवीं एक ही क्लास में करता था। और उसी बारे में अगर हम ग्यारहवीं में बात करते हैं तो जो बच्चा ग्यारहवीं में एडमिशन लेता था वह बारहवीं भी उसी कॉलेज से करता था। तो लेकिन अब दोस्तों नया रूल क्या कहता है, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, यह यह चारों क्लास एक कैटेगरी में कर दी है। जो लास्ट का चार आता है उसमें क्या आता है दोस्तों, जो इसमें चार पेपर हुआ करते थे साल के अंत में, जो अब तक का रूल था, चार पेपर हुआ करते थे। उसमें दिक्कत क्या आ रही थी, उसमें दिक्कत यह आ रही थी कि बच्चा साल के अंत में ही कुछ पढ़ाई करता था, जिसके बाद उसके माइंड पर बहुत ही प्रेशर रिलीज हो जाता था, जो कि वह पेपर के एक दो एक, एक या दो महीने पहले ही पढ़ना स्टार्ट हो करता था। लेकिन अब यह सेमेस्टर वाइज कन्वर्ट कर दिए हैं, यानी सेमेस्टर वाइज डिवाइड कर दिए हैं, यानी कि जैसे चार साल लास्ट के हैं वह छः आठ सेमेस्टर में डिवाइड कर दिए हैं, यानी एक साल में दो बार पेपर होंगे, जिसके बाद बच्चे पर ज़्यादा बर्डन नहीं होगा और वह सही से पेपर दे पाएगा। और हालाँकि नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं में कोई भी बच्चा नया एडमिशन नहीं लेगा, जो नौवीं में एडमिशन लेगा वह बारहवीं में ही पास आउट होगा। दोस्तों इसमें जो सबसे बड़ी कमाल की बात करी है सरकार ने, वह है सब्जेक्ट के बारे में। दोस्तों अब फिजिक्स, जैसे कि आपने देखा होगा, कॉमर्स साइड ले ली, आर्ट साइड ले ली, मैथ, साइंस, बायोलॉजी ले ली, यह पूरी तरह से ख़त्म हो चुके हैं। दोस्तों जैसे कि आप साइड साइड देखते होंगे, कॉमर्स, बायोलॉजी, मैथ, ये पूरी तरह ख़त्म हो चुके हैं। दोस्तों अब नया मैकेनिज्म क्या है कि आप कोई सा भी सब्जेक्ट, यानी अगर आपको मैथ के साथ बायोलॉजी, कॉमर्स, आर्ट्स और और भी सब्जेक्ट लेने हैं तो आप इनको मिक्स करके भी ले सकते हैं। आपकी एक पसंद होगा कि आप कौन से सब्जेक्ट को ले सकते हैं, आप उन्हीं सब्जेक्ट को चॉइस करके अपने जो आपको पॉलिटी लेनी है तो आप सभी सब्जेक्ट में एक मिक्स कर कर एक अपना कोर्स बना सकते हैं। हालाँकि अब बिल्कुल यह ख़त्म हो चुका है और यह रूल नौवीं क्लास से स्टार्ट हो जाएगा और बारहवीं क्लास में यह ख़त्म हो जाएगा। अब दोस्तों अब आती है ग्रेजुएशन में कि क्या ग्रेजुएशन में भी कुछ चेंज किया गया है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ग्रेजुएशन में भी पूरी तरह चेंज किया गया है। जो B A, B com, B S C जो ये सारी ग्रेजुएशन थी वह पूरी ख़त्म ख़त्म कर दी गई है। क्योंकि अगर दोस्तों आप एक चीज़ देखो, किसी बच्चे ने आप किसी बच्चे ने एक बायोलॉजी या आप मैथ देख लो, मैथ से इंटर की है और वह इंटर के बाद बीएससी करता है तो वह बीएससी तो चलो चल जाती है, लेकिन अब उसके पास सारी चीज़ मिक्स है, बायोलॉजी, मैथ्स, कॉमर्स, आर्ट्स, तो वह बी जो बीएससी है वह कैसे कर पाएगा। तो दोस्तों यह चीज़ बीए, बीएससी, बीकॉम ये सारी चीज़ ख़त्म कर दी गई है। अब क्या किया गया है, वह केवल ग्रेजुएशन की गई है। ग्रेजुएशन में क्या होगा, अब इसमें ग्रेजुएशन में बहुत बड़ी चीज़ की गई है कि आप अगर आप एक साल पहले एक साल पढ़ाई करके भी छोड़ देते हो तो आपको एक साल का भी बेनिफिट मिलेगा। आपको अगर आपने एक साल का ग्रेजुएशन कर लिया तो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। दोस्तों हालांकि अब तक क्या होता था कि अगर आपने एक साल में किसी ग्रेजुएशन को छोड़ दिया तो वह ख़त्म हो जाया करती थी, फिर उसे दोबारा करना पड़ता था। लेकिन दोस्तों अब नए ग्रेजुएशन रूल में क्या किया गया है कि अगर आपने एक साल भी ग्रेजुएशन पूरी कर ली तो आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा कि आपने ग्रेजुएशन का पहला साल कंप्लीट किया गया है। वहीं अगर आपने दो साल ग्रेजुएशन के पूरे कर लिए हैं तो आपको डिप्लोमा दिया गया दिया जाएगा। अगर आपने वहीं तीन साल कंप्लीट कर लिए ग्रेजुएशन के तो आपको ग्रेजुएशन की डिग्री दी जाएगी। तो दोस्तों अब अंतिम बात ये, अगर आपने ग्रेजुएशन के चार साल कंप्लीट कर लिए तो आपको एक रिसर्च का डिप्लोमा डिग्री दी जाएगी। दोस्तों अब आप यह सोच रहे होंगे कि अगर मुझे किसी ग्रेजुएशन का एग्ज़ाम देना है सरकारी पेपर का, तो दोस्तों मुझे कौन सी ग्रेजुएशन करनी होगी, सर्टिफिकेट, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन या रिसर्च। तो दोस्तों अगर किसी फर्म में ग्रेजुएशन का एक योग्यता दी गई है तो आपको तीन साल की ग्रेजुएशन करनी होगी। अगर आपको पढ़ाई कंटिन्यू करनी है तो आप चार साल की रिसर्च कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसा एक मैकेनिज्म बनाया गया है। और सबसे बड़ी बात इसमें क्या गई है और सभी बच्चों के लिए जानने के लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों अगर मान लिया अगर आपने दो साल ग्रेजुएशन पूरी कर ली है और किसी कारणवश, कारण हो जाता है दोस्तों, कुछ डेथ हो गई, कुछ कुछ भी कारण हो सकता है, तो दोस्तों अगर आपने दो साल में पूरी करके छोड़ दी तो दोस्तों आपको दूसरे साल में ही अगर आप दस साल बाद भी उसी पढ़ाई को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो वह वहीं से स्टार्ट होगी। लेकिन अब तक का क्या रूल था, अगर आपने दूसरी क्लास में छोड़ दी तो आपको दोबारा ही ग्रेजुएशन करनी पड़ती थी। तो जो ये नया, जो नया कॉन्सेप्ट आया है वह एक बच्चों के हित में हुआ है। तो दोस्तों आपको जो नया मैकेनिज्म है यह ग्रेजुएशन का आपको कैसा लगा? अब दोस्तों आप यह सोच रहे होंगे कि क्या पोस्ट ग्रेजुएशन में भी कुछ चेंज हो किया गया है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पोस्ट ग्रेजुएशन में भी कुछ चेंज हुआ है। तो दो, दोस्तों देखो, अगर आपने ग्रेजुएशन तीन साल की की हुई है तो आपको पोस्ट ग्रेजुएशन दो साल की करनी होगी, और वहीं अगर आपने ग्रेजुएशन चार साल की यानी रिसर्च की हुई है तो आपको केवल एक साल की पोस्ट ग्रेजुएशन करनी होगी, जिसके बाद आपका पूरा पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों आपको मैं एक और ख़ास बता दे बात बता देता हूँ कि दोस्तों जो अब तक का जो शिक्षा पर जो व्यय होता है यानी जो पैसा लगता है वह जीडीपी का तीन परसेंट से भी कम अब तक लगता है। लेकिन दोस्तों अब जो नई शिक्षा नीति आ रही है उस पर छः परसेंट का जीडीपी लगने वाला है, यानी अब जो जीडीपी लग रहा है शिक्षा पर उससे दो गुना। तो दोस्तों शिक्षा पर कितना इम्प्रूवमेंट होगा वह आप सोच सकते हो। दोस्तों हालांकि इसमें एक नया रूल बनाने में कुछ टाइम लगता है दोस्तों, लेकिन यह अब जो रूल तेज़ी से लागू हो रहा है। दोस्तों मैं एक और लास्ट बात बता देता हूँ। आपने देखा होगा बहुत बड़े बहुत बड़े बड़े जो प्राइवेट कॉलेज है वह बहुत बहुत हाई फीस रखते हैं, दो लाख, ढाई लाख, तीन लाख, कोई कोई तो चार लाख तक अपनी फीस रखते हैं। लेकिन दोस्तों सर, भारत सरकार ने इस पर भी काम करने का जोर दिया है। दोस्तों अब क्या होगा कि सरकार अपने सभी प्राइवेट कॉलेज को एक फिक्स फीस पर लाकर खड़ी कर देगी। यानी अभी तक सरकार ने ऐसा कोई अनाउंसमेंट नहीं किया है कि वह इस कॉलेज का इतनी फीस लिमिट करेगी, लेकिन सरकार की यह कहना है कि वह प्रत्येक कॉलेज का रेट फिक्स कर देगी। जैसा किसी प्रोडक्ट पर एमआरपी फिक्स होता है, ऐसा ही सभी कॉलेज का फिक्स रेट हो जाएगा, यानी उस रेट से आप किसी भी फीस को ऊपर नहीं ले जा सकते। और सभी प्राइवेट कॉलेज पर एक नियमित फीस का एक कानून बनाने जा रही है, ताकि सरकार जो प्राइवेट कॉलेज है वह अपनी मर्जी से जो फीस है वह बढ़ा ना पाए, जो कि एक मुझे लगता है बहुत ही अच्छी पहल है।